हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग पॉलिटी का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो एग्जामिनेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया कि how does the constitutions of India describe India as, Bharat का संविधान भारत का वर्णन किस प्रकार करता है। ऑप्शन ए में बोला गया है a federation of states and union territories, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का एक महासंघ। ऑप्शन बी में बोला गया है ए यूनियन ऑफ स्टेट्स, राज्यों का एक संघ। ऑप्शन सी में बोला गया है कि ए फेडरेशन नेशन, एक महासंघ राष्ट्र। एंड ऑप्शन डी में बोला गया है भारतवर्ष। तो इसका राइट जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, ए यूनियन ऑफ स्टेट्स। भारत एक राज्यों का संघ है, भारत जो है एक राज्यों का संघ है। यह आर्टिकल फर्स्ट में मेंशन किया गया है, part one article first. Part one में आपका आर्टिकल एक से चार तक बोला गया है। तो जो आर्टिकल फर्स्ट में बोला गया है कि भारत राज्यों का एक संघ है, ध्यान दीजिएगा भारत राज्यों का संघ है, that means union है, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है कि which commissions made the recommendations which formed the basis for the Punjab reorganisations act which created the state Punjab and Haryana. किन आयोगों ने सिफारिशों की जिससे पंजाब पुनर्गठन अधिनियम का आधार बना, जिसने राज्य पंजाब और हरियाणा को बनाया। ऑप्शन ए में बोला गया है धार कमीशन, ऑप्शन बी में बोला गया है दास कमीशन, ऑप्शन सी में बोला गया है Shah commission and option D में बोला गया है महाजन कमीशन। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो शाह कमीशन के द्वारा पुनर्गठन किया गया था, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला गया है कि article one of the constitutions of India declares India as, Bharat के संविधान का अनुच्छेद एक भारत को घोषित करता है। ऑप्शन ए में बोला गया है फेडरल स्टेट्स, संघीय राज्य। ऑप्शन बी में बोला गया है क्वासी फेडरल स्टेट्स, क्वासी संघीय राज्य। ऑप्शन सी में बोला गया है यूनिटरी स्टेट्स, एकात्मक राज्य। एंड ऑप्शन डी में बोला गया है यूनियन ऑफ स्टेट्स। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। ध्यान दीजिएगा, आर्टिकल फर्स्ट में आपका बोला गया है कि भारत एक राज्यों का संघ है, ठीक है। अब यहाँ से एक बात और निकल कर आती है कि जो कंट्री आपका फेडरेशन होता है उसका राज्य टूट सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपका यूएसए, यूएसए में आपका फिफ्टी स्टेट है जिसका अपना अपना सिटीजनशिप है, मतलब अपना अपना नागरिकता है, अपना अपना उसका लैंग्वेज है, लेकिन वो टूट सकते हैं। लेकिन भारत क्या है, एक यूनियन है, यानी राज्यों का एक संघ है, भारत कभी भी टूट नहीं सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए देख लीजिए, जम्मू कश्मीर एरी चोटी का जोड़ लगा दिया गया, जोड़ लगाया बहुत कस के, लेकिन वो टूटा नहीं टूटा। इसलिए भारत को बोला गया है राज्यों का संघ। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है आर्टिकल फर्स्ट में कि आर्टिकल फर्स्ट में यह बोला गया है कि इंडिया डैट इज़ भारत, और फर्स्ट आर्टिकल में ये भी मेंशन किया गया है कि यूनियन ऑफ स्टेट्स भारत राज्यों का संघ है, यह कभी भी टूट नहीं सकती, ये काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है of the following the town does not come within national capital region NCR. निम्नलिखित में से शहर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में नहीं आता है। ऑप्शन ए में बोला गया है पानीपत, ऑप्शन बी में बोला गया है रोहतक, ऑप्शन सी में बोला गया है खुर्जा एंड ऑप्शन डी में बोला गया है मथुरा। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो डी होगा, मथुरा। यह एनसीआर रीजन में नहीं आता है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव बोला गया है कि Sikkim was made an integral part of India under the, option A में बोला गया thirty six amendment, option B में बोला गया thirty ninth amendment, option C में बोला गया forty fortieth amendment and option D में बोला गया है फोर्टी वन अमेंडमेंट। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ए ऑप्शन होगा, सिक्किम। 16 मई 1975 को यह भारत का एक राज्य बना था, भारत में यह मिला था सिक्किम, ठीक है ना। आर्टिकल टू में यह भी बात बोला गया है कि सांसद जो होता है वो राष्ट्रपति को पूर्व सूचना देकर किसी भी विदेशी राज्य को भारत में मिला सकता है, जिसका एक एग्जाम्पल है सिक्किम। 16 मई 1975 को क्या हुआ था, सिक्किम एक भारत का हिस्सा बना था, ठीक है, वो भी थर्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट के द्वारा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया है कि which of the following states is the members of seven sisters. निम्नलिखित में से कौन सी राज्य सात बहनों का सदस्य है? ऑप्शन ए में बोला गया है वेस्ट बंगाल, ऑप्शन बी में बोला गया है त्रिपुरा, ऑप्शन सी में बोला गया है उड़ीसा एंड ऑप्शन डी में बोला गया है बिहार। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका त्रिपुरा होगा। ये सात बहनों का सदस्य है, जिसमें से त्रिपुरा इसमें आपका ऑप्शन बी में दिख रहा है, तो ये इसका राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में बोला गया है कि among the following states which one was formed last. निम्नलिखित में से किसका गठन अंतिम हुआ था? ऑप्शन ए में बोला गया है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी में बोला गया है गुजरात, ऑप्शन सी में बोला गया है कर्नाटक एंड ऑप्शन डी में पंजाब। तो इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
Questions number eight, which one of the following is the first states to have been formed on linguistics basis. निम्नलिखित में से कौन सा पहला राज्य जिसका गठन भाषाई आधार पर किया गया था? ऑप्शन ए में बोला गया है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी में बोला गया है गुजरात, ऑप्शन सी में बोला गया है बिहार एंड ऑप्शन डी में बोला गया है पंजाब। इसको आप सी कर लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर सबसे पहले अलग होने वाला राज्य था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आंध्र प्रदेश होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। How many states and union territories there in India, present में पूछ रहा है, ठीक है। How many states and union territories are there in India, Bharat में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? ऑप्शन ए में बोला गया है 25 states and 7 union territories, option B में बोला गया है 28 states and 8 union territories, option C में बोला गया है 26 states and 7 union territories and option C में none of those, none of this. तो इसका राइट जो आंसर होगा वो आपका बी होगा, 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज, इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोला गया है? The power to carve out a new state is vested in, एक नई राज्य को बाहर निकालने की शक्ति निहित है। ऑप्शन ए में बोला गया पार्लियामेंट, ऑप्शन बी में बोला गया है प्रेसिडेंट, ऑप्शन सी में बोला गया है the council of ministers and option D में बोला गया है स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका पार्लियामेंट। हमारे पार्ट वन में आर्टिकल फर्स्ट में यही बोला गया है। देखिए आर्टिकल सेकंड में, आर्टिकल सेकंड में क्या बोला गया कि पार्लियामेंट प्रेसिडेंट से पूर्व सू-, यानी प्रेसिडेंट को पूर्व सूचना देकर क्या वो किया गया था, यानी पार्लियामेंट आपको प्रेसिडेंट से पहले ही सूचना देकर किसी भी विदेशी राज्य को भारत में मिला सकता है। एग्जाम्पल हम लोग लिए थे ना वो सिक्किम वाला, तो यहाँ पर शक्ति किसके पास होता है, किसी भी विदेशी राज्य को मिलाना या भारत में कोई भी राज्य हो नाम बदलना, एक जगह से दूसरे जगह करना, अलग करना, ये सब किसके हाथ में रहता है, सांसद के हाथ में रहता है, यानी पार्लियामेंट के हाथ में रहता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो आज का क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है, one of the following is not a union territories, निम्नलिखित में से एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। ऑप्शन ए में बोला गया है त्रिपुरा, ऑप्शन बी में बोला गया है दमन एंड दीव, ऑप्शन सी में बोला गया है लक्षद्वीप एंड ऑप्शन डी में बोला गया है पुडुचेरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिएगा। आई होप वीडियो अच्छा लगी होगी। तो पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।